Hello dear students, my name is Mahipal Singh and in today's class of quantitative aptitude we will study about the permutation and combination. तो PERMUTATION COMBINATION में हमने बहुत सारे पार्ट पढ़ लिए हैं। अब एक पार्ट आता है कि जो जो आपके पास थिंग्स होती हैं उनको अरेंज करने का, उनको सेलेक्ट करने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस को मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इस टाइप के क्वेश्चंस को किया जाता है। जैसे number of ways of selection of zero और more things from a group of n different things, कि अगर आपके पास एन नंबर ऑफ थिंग्स हैं उसमें से या तो एक या तो जीरो या तो जीरो से ज्यादा थिंग्स को सेलेक्ट करने के कितने तरीके हो सकते हैं और इसके ऊपर किस किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे अगर मैं कहूं कि if there are n number of things, in how many ways I can select zero और more things out of these n number of things. तो आपने देखा होगा कि अगर मैं जीरो से लेके कहीं तक कोई भी n number of things, zero और मोर थिंग्स बोल रहा है ना, तो मैं maximum n number of things तक ही सेलेक्ट कर सकता हूं। लेकिन ये कौन सी थिंग्स है? एन डिफरेंट थिंग्स है। ध्यान रखना है, एन डिफरेंट थिंग्स के लिए अलग कैलकुलेशंस होगी, अगर ये एन सिमिलर थिंग्स होती तो उसके लिए अलग कैलकुलेशन होती, राइट। तो यहाँ पर एन डिफरेंट थिंग्स हैं, तो अगर मैं एन डिफरेंट थिंग्स में से जीरो सेलेक्ट करना चाहता हूं तो एन सी जीरो होगा, राइट। ऐसे ही अगर मैं एक सेलेक्ट करना चाहता हूं तो N C one plus N C two plus N C three, और आपने देखा होगा कि ये एन सी एन तक जाएगा और इसी को हम two raise to power n कहते हैं। और यहीं पर अगर सेम क्वेश्चन में ये बोला जाए कि at least one thing should be selected, at least one thing should be selected, right, at least one thing should be selected, तो आपके पास क्या होगा कि यही वाला ये कितने तरीके से होगा, फिर कम से कम एक चीज होनी चाहिए ना, तो N C one plus N C two plus N C three और ये आपका एन सी एन तक जाएगा, और इसी को हम क्या बोलते हैं, two raise to power n minus one. अगर आपको ये फॉर्मूला याद आ रहा हो two raise to power n minus one, मैं थोड़ा सा नीचे करके लिख देता हूं ताकि मेरे पीछे चीजें ना छुपें। तो अगर इस फॉर्मूले का अगर आपको याद आ रहा हो तो इसी को हम two raise to power n minus one बोलते थे, क्योंकि N C zero, N C zero का जो वैल्यू होता है वो वन होता है, तो अब वो इस तरफ आ जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा, तो यही वाला पार्ट है। तो कम से कम अगर एक चीज कम से कम सेलेक्ट करनी है तो two raise to power n minus one ways में हो सकती है, और जीरो से लेके एन थिंग्स तक अगर सेलेक्ट करना है तो वो two raise to power n भी हो सकता है। तो इस पर कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं वो मैं आपको समझाता हूँ, राइट। तो I hope आपको इतना पार्ट क्लियरली समझ में आया। देखिए क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। माधुरी है six friends, in how many ways she can invite one और more of them to a dinner party. अब उसके घर पर एक डिनर पार्टी है, उसमें से वो अपने छह फ्रेंड्स को कितने तरीके से वो इनवाइट कर सकती है। अब देखो कैन इनवाइट वन और मोर, तो मतलब कम से कम एक फ्रेंड को इनवाइट करना ही करना है उसने, राइट। कम से कम एक फ्रेंड को इनवाइट करना ही करना है।
राइट। आई होप आपको इतना पार्ट समझ में आ रहा होगा। तो माधुरी है six friends, in how many ways she can invite one और मोर थिंग्स। तो, अ, वन और more friends to a dinner party. तो छह फ्रेंड है, उनमें से छह में से किसी एक को बुलाए, या फिर छह में से किसी दो को बुलाए, या फिर छह में से किसी तीन को बुलाए, या फिर छह में से किसी चार को बुलाए, छह में से किसी पांच को बुलाए, या छह में से छह को बुलाए। तो देखो अगर छह में से किसी एक को बुलाएगी तो छह तरीके से कर सकती है, और अगर आप इसको सॉल्व भी करेंगे तो ये सीधा क्या होगा, two raise to power six minus one ही तो होगा। तो नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएंगे, two raise to power six क्या होता है आपका, two raise to power five क्या होता है थर्टी टू, तो सिक्स क्या हो जाएगा sixty four, sixty four minus one, तो ये कितने तरीके से कर सकती है सिक्सटी थ्री। अगर बोला जाता, uh, she should invite at least two friend at a time, तो भाई टू से फिर काउंट करना स्टार्ट कर देते, उसमें से ये वन वाला पार्ट माइनस सिक्स और करना पड़ता आपको, राइट। तो इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। I hope आपको इतना पार्ट समझ में आ रहा होगा, राइट। कई बार आपको इस टाइप के क्वेश्चंस में आगे और, और भी देखने को क्वेश्चन मिलेंगे, जैसे ये क्वेश्चन है, in how many ways a teacher can give five different chocolates to a single student. ध्यान से समझना है इस क्वेश्चन को, बड़े ध्यान से समझने वाली बात है। और एक और पॉइंट बताता हूं मैं आपको यहाँ पर कि आपने देखा होगा ना कि जीरो फैक्टोरियल को भी हम वन लिखते हैं और वन फैक्टोरियल भी वन होता है। तो why we are taking zero factorial as one? तो मैं एक एग्जांपल देता हूं जो यहाँ पर भी जीरो फैक्टोरियल का यूज होगा, जहां पर भी होता है। तो PERMUTATION COMBINATION में जीरो फैक्टोरियल को वन लिया जाता है। तो एक एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, ध्यान से समझना कि मान के चलो आप क्लास में बैठे हुए हैं, राइट, और क्लास में, अ, अगर मैं एग्जाम्पल दूं, क्लास में आप बैठे हुए हैं और क्लास में ना दो तीन रो हैं, एक दो तीन चार, चार रो हैं और हर रो में पांच सीट हैं, एक दो तीन चार पांच, ऐसे करके एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, इस तरीके से आपके पास तो ये, ये आपका सोलह सत्रह अठारह उन्नीस और बीस ऐसे नंबरिंग पड़ा हुआ है सीट्स पर। तो एक से लेके बीस तक नंबर है। तो अब आपसे अगर पूछा जाए कि in how many ways you can present in the class, right, तो in how many ways you can present in the class, तो आप कहेंगे सर क्लास में तो एक ही तरीके से प्रेजेंट रह सकते हैं। अब भाई तरीके तो अलग-अलग भी हो सकते हैं, आपकी प्रॉक्सी लगा दी हो किसी ने, आप नहीं भी हो तो भी प्रेजेंट हो सकते हो, राइट, समझ रहे हो ना, दो तरीके भी हो सकते हैं कि किसी ने प्रॉक्सी लगा दी। और मैं ये भी कहूं कि अगर आप एक नंबर सीट पर बैठे हुए हैं तो अलग तरीके से प्रेजेंट हैं, लेकिन अगर पांच पर बैठे हुए तो अलग तरीके से प्रेजेंट हैं, लेकिन इस रो में बैठे हो तो अलग है, यहाँ पर बैठे हो तो अलग है, यहाँ पर बैठे हो तो अलग है। तो आप बीस तरीके से अलग-अलग तरीके से भी प्रेजेंट हो सकते हो क्लास में, कि या तो एक नंबर सीट पर, या तो दो पर, या तो बीस पर, इस तरीके से। लेकिन अगर मैं पूछूं in how many ways you can absent from the class, इस क्लास में से अब्सेंट कितने तरीके से हो सकते हो? अब्सेंट कितने तरीके से हो सकते हो? There is only one. और अब्सेंट का मतलब कि जीरो थिंग्स भी एक तरीके से हो सकती हैं। अगर कोई नहीं भी है तो जीरो फैक्टोरियल है, वो भी एक तरीके से हो सकता है। That's why we are taking zero factorial as one. वो प्रूफ करने वाली एक अलग बात होती है कि भाई पाँच फैक्टोरियल को हम कैसे लिखते हैं, चार फैक्टोरियल को कैसे लिखते हैं, वो प्रूफ आपको गूगल पर मिल जाएगा। बट लॉजिकली मैं कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, वो प्रूफ मेरे को प्रूफ नहीं करना था, है ना। तो प्रूफ आपको पता होगा, आप लोगों को भी पता होगा, आप इलेवन ट्वेल्थ पास करके आए हैं तो PERMUTATION COMBINATION और बेटर तरीके से पढ़ के आए हैं। कुछ लोग आई I T JEE की भी प्रिपरेशन करके आए हैं, सारे प्रूफ पता है आपको। बट <clears throat> मैं यही बताना चाहता हूँ, मान के चलो आपके पास पाँच क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन को करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं कि ए मेथड हो सकता है, बी मेथड हो सकता है, सी मेथड हो सकता है, है ना। जैसे हर क्वेश्चन को करने के बहुत सारे मेथड होते हैं, लेकिन क्वेश्चन को नहीं करना है तो एक ही तरीका है, छोड़ दो, और कोई तरीका है ही नहीं। नहीं अटेम्प्ट करना है ना तो एक ही तरीका है ना। तो और यही बात है, इसलिए हम क्या करते हैं, जीरो फैक्टोरियल को वन लेते हैं। तो पहला पॉइंट तो ये समझ में आ गया होगा कि why we are taking zero factorial as one. अब देखिए, in how many ways a teacher can give five different chocolates to a single student. तो अब इसमें से कहीं पर भी आपको दे रखा है कि पाँच चॉकलेट में से कितनी दे रहा है, वो कहीं पर भी दे रखा है? नहीं दे रखा ना। तो दो तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो इसको कि या तो पाँच में से एक भी चॉकलेट नहीं भी देगा तो भी एक तरीका होगा। अगर वो किसी एक चॉकलेट देगा, अगर एक सिंगल स्टूडेंट को दे रहा है तो एक नहीं भी देगा तो एक भी चॉकलेट नहीं देगा तो भी चलेगा, एक चॉकलेट देगा तो भी चलेगा, दो चॉकलेट देगा तो भी, तीन चॉकलेट देगा तो भी चलेगा, चार चॉकलेट देगा तो भी चलेगा, पाँच चॉकलेट देगा तो भी चलेगा। तो आप लिख सकते हो कि ये two raise to power five होगा। तो there are thirty two ways to give a student five different chocolate, पाँच अलग अलग चॉकलेट को दे रहे हैं तो बत्तीस तरीके हो सकते हैं, राइट। अगर आपसे पूछा गया होता कि एटलीस्ट एक चॉकलेट तो देनी है, तो एटलीस्ट वन के लिए at least one chocolate should be given, तो उसके लिए क्या होता आपके पास two raise to power five minus one हो जाता, तो थर्टी वन आता, राइट। और दूसरा तरीका क्या हो सकता था कि आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि स्टूडेंट के पास ऑप्शन है क्या, चॉकलेट कोई दे रहा होगा ना उसको, मान के चलो ये टीचर है और इस टीचर के पास पाँच डिफरेंट डिफरेंट चॉकलेट है, चॉकलेट्स के नाम है A B C D, right, E, और ये स्टूडेंट है।
है ना। तो पहला चॉकलेट स्टूडेंट के पास आएगा तो टीचर जो है या तो स्टूडेंट को चॉकलेट देगा या तो नहीं देगा। तो पहली चॉकलेट को देने के तरीके दो हो गए, या तो देगा या तो नहीं देगा। नहीं देना भी एक तरीका होता है, अभी अभी मैंने प्रूफ किया था, अगर आप क्लास में प्रेजेंट नहीं हैं तो भी उसका एक तरीका है, राइट। जैसे मैंने कहा कि अगर आप पांचों की पांचों चॉकलेट स्टूडेंट को नहीं देते तो उसका भी एक तरीका है, फाइव सी जीरो को वन लेते हैं ना, इसीलिए। तो अगर पहला, पहले, पहली जो चॉकलेट है स्टूडेंट को देनी है तो यहाँ पर आपको जिसको देनी है ना, या फिर जो ऑप्शन किसके पास है, स्टूडेंट के पास ऑप्शन नहीं है कि वो रिफ्यूज कर दे, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, उसको तो चॉकलेट मिल रही है। तो चॉकलेट देने वाले के पास, मतलब चॉकलेट के पास ऑप्शन है वो स्टूडेंट के पास जाएगी कि नहीं जाएगी, या फिर चॉकलेट देने के पास, देने वाले के पास ऑप्शन है, तो या तो इस स्टूडेंट को चॉकलेट देगा या तो नहीं देगा। कोई ऐसा तो नहीं बोला गया ना कि इन चॉकलेट को देना ही देना है। अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात होती, यहाँ पर केवल तरीके पूछ रहा है कि कितने तरीके से दे सकता है, in how many ways, right. तो देने, एक भी चॉकलेट नहीं भी देगा तो भी एक तरीका है, लेकिन अगर पूछता कि in how many ways he can distribute the chocolate, तो डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है जो तुम्हारे पास है वो उसके पास भी पहुंचनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर तो हम केवल वेज निकाल रहे हैं कि दे भी सकता है नहीं भी दे सकता। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये इमेजिन हम यहाँ पर ये इमेजिन ही कर रहे हैं। डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, वो चीजें सामने वाले के पास पहुंचती हैं। अब उस स्टूडेंट के पास एक्चुअल में कितनी चॉकलेट जा रही है वो हमें पता नहीं लगेगा, लेकिन हाँ टोटल मिला के थर्टी टू वेज होंगे। तो पहली चॉकलेट इसके पास जाएगी या तो नहीं जाएगी, तो पहली चॉकलेट देने के दो तरीके, फिर दूसरी चॉकलेट देने के भी दो तरीके, तीसरी चॉकलेट भी, चौथी चॉकलेट भी, ऐसे भी लिख सकते थे two raise to power five, right. तो हर चॉकलेट को देने के दो तरीके हो सकते थे, बट इसके पास एक्चुअल में कितनी चॉकलेट पहुंची ये अभी भी आप नहीं बता सकते। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन का तरीका नहीं है, ये केवल क्या है, कितने तरीके से दे सकते हो, पॉसिबल वेज हैं, नम-, नंबर ऑफ पॉसिबल वेज हैं देने के। उसके पास कितनी गई हैं ये अभी नहीं पता, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, उसके पास जो मेरे, जो टीचर के पास पांच चॉकलेट थी ना, वो स्टूडेंट के पास पहुंचनी चाहिए। डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये होता है, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको, बहुत डिटेल में मैंने समझाया। In an election a voter can vote for any number of candidate but not greater than the number of candidates to be chosen. तो मतलब मान के चलो किसी इले-, इलेक्शन में ना दस कैंडिडेट खड़े हुए हैं, नहीं राइट, दस कैंडिडेट खड़े हुए हैं। अब उसमें से ना, आ, तीन कैंडिडेट को चूज किया जाना है। तो वो कह रहा है कि कितने भी नंबर ऑफ, अ, कैंडिडेट के लिए, अ, कोई वोटर वोट डाल सकता है, बट उससे ज्यादा नहीं डाल सकता जितने चूज करने हैं। अब बोल रहा है there are six candidate out of which three are to be selected.
In how many ways a person can vote. तो भाई छह कैंडिडेट में से वो यहाँ पर अब वोटिंग के लिए पूछ रहा है, तीन कैंडिडेट सेलेक्ट है ना, तो या तो वो एक कैंडिडेट एक वोट देगा, या तो वो दो वोट डालेगा, या तो वो तीन वोट डालेगा, है ना। और यहाँ पर ये कंडीशन भी दे रखी है कि वो उतने से ज्यादा वोट नहीं डाल सकता जितने कैंडिडेट सेलेक्ट करने हैं। तो तीन सेलेक्ट करने थे तो मैक्सिमम तीन वोट डाल सकता है। और यहाँ पर सीधे सीधे for any number of candidate, कितने भी नंबर ऑफ कैंडिडेट के लिए वो वोट डाल सकता था। तो अगर ये नॉट ग्रेटर देन ये वाला पार्ट नहीं लिखा होता तो पूरे छह तक भी जाते, लेकिन पहले ही लिख दिया गया कि कितने मैक्सिमम वोट डाल सकता है जितने नंबर ऑफ कैंडिडेट सेलेक्ट होने हैं या इलेक्ट होने हैं। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये वाला पार्ट कितना हो गया छः, और ये सिक्स सी टू होता है पंद्रह, और ये हो जाएगा आपका six into five into four upon में थ्री इंटू टू सिक्स कम हो जाएगा तो बीस ये। तो अब आपका थर्टी फाइव फोर्टी वन। तो अब आप सोचेंगे सर आप डायरेक्ट कैसे कर पा रहे हो, भाई कुछ भी नहीं है इसमें, तो छः गुणा पाँच बटे दो होता है, तो मैंने थोड़ा सा इसको डायरेक्ट कर लिया है। और ये क्या होगा छः गुणा पाँच गुणा चार और नीचे तो तीन फैक्टोरियल या थ्री इंटू टू, ये मैंने डायरेक्ट कैंसिल आउट कर लिया था। तो ये फाइव इंटू फोर ट्वेंटी लिख दिया था, ये थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन लिख दिया था, बस इससे ज़्यादा मैंने कुछ नहीं किया, आप भी कर सकते हैं। अब तो ये वाला पार्ट तो हमने कर लिया था ना, माधुरी हैज सिक्स फ्रेंड्स, तो इसमें two raise to power six minus one आ गया था, क्योंकि वन और more of them to a dinner party बोला गया था। अब यहाँ पर आपसे बोल रहा है find the number of ways in which a team of five players can be selected from four batsman, four bowlers and two wicket keepers if at least one wicket keeper and at least two batsman must be there in the team. तो देखिए पांच प्लेयर सेलेक्ट करने हैं, किसमें से, चार बैटमैन बैट्समैन में से, और भाई चार ही बॉलर है, बॉलर्स हैं, और दो विकेट कीपर है, राइट, दो विकेट कीपर है। तो इसमें से कम से कम एक आना ही चाहिए, और जो बैट्समैन है उनमें से भी दो कम से कम तो आने ही चाहिए। तो मिनिमम कंडीशन को तो लेके चलेंगे ही। तो पहले हम क्या करेंगे, अगर four C two into two C one, अब देखिए अब आपके पास इसमें से आप चार में से कोई भी दो ले सकते हैं, तो पूरी पांच की टीम बन जाएगी। तो पहला तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि अगर मैं, देखो ये पूरे पांच हो गए, तो अगर मैं यहाँ पर लिखूं कि फोर सी थ्री इंटू कम से कम यहाँ से तो ये एक लेना ही पड़ेगा, और फिर यहाँ से एक ले लें तो भी चलेगा, राइट। और तीसरा तरीका क्या हो सकता है, ये भी तो हो सकता है four C four into two C one. अब ये तो कहीं नहीं लिखा गया ना कि बॉलर्स को लेना ही लेना है, ऐसा तो कहीं नहीं है, तो ये वाला कंडीशन भी हो सकता है। तो ये कितने तरीके बन रहे हैं, राइट। तो इसमें कंडीशंस बनेंगी कि इसको कम से कम दो तो लेना ही है, तो दो लिया, इसको बढ़ा सकते हैं, इसको भी बढ़ा सकते हैं। अब ये भी तो कर सकते थे कि फोर सी टू को तो कांस्टेंट रखो, लेकिन इसको बढ़ा दो, अब ये तो इस चार में से कोई एक ले लो, तो ये भी एक तरीका हो सकता है। अब देखो ये दो से तो ज्यादा हो नहीं सकता ना, और सी वन के साथ तो सारी कंडीशन हमने ले ली थी, तो हम ये भी तो कर सकते हैं कि इसमें से ये तीन आ जाएं और इसमें से ये दो आ जाएं। तो ये मैक्सिमम पॉसिबल वेज हो सकते हैं जितने तरीके से मैं ये टीम बना सकता हूँ। तो पांच केसेस बन रहे हैं, तो कई बार ऐसे नंबर ऑफ केसेस भी बनते हैं आपके। अब इन पांचों केसेस का जो भी कैलकुलेशन होगा उसको ऐड करके हम बताएंगे कि कितने तरीके से ये टीम बन सकती है। तो देखो फोर सी टू होता है six into two into again six, four C two, तो सेवेंटी टू वेज ये हो गए। अब फोर सी थ्री फोर होता है, फोर इंटू फोर और ये थर्टी टू ये हो गया, और ये फोर सी फोर आपका कितना होता है वन और ये टू आएगा, तो इसकी कैलकुलेशन कितनी हो जाएगी, फोर सी फोर वन होता है और ये टू हो जाएगा। इसकी कैलकुलेशन आ रही थी four C three four, four C one भी फोर, तो four into four into two, तो ये आ जाएगा थर्टी टू। तो मैं व्हाइट कलर से लिखता हूँ जो कैलकुलेशन है। तो यहाँ पर तो ये थर्टी टू आ रहा है और यहाँ पर ये टू केवल आ रहा है, और यहाँ पर क्या था फोर सी टू सिक्स है, फोर सी टू सिक्स है और ये इंटू टू तो सेवन सेवेंटी टू यहाँ पर आ जाएगा। अब फोर सी टू तो सिक्स होता है और इंटू वन इंटू फोर तो ये यहाँ पर ट्वेंटी फोर आएगा, और ये वाला पार्ट क्या है, ये फोर सी थ्री तो फोर होगा और ये वन तो ये फोर होगा। तो टोटल मिला के आप देख रहे होगे seventy two ninety six, ninety six में चार मिला दे तो हंड्रेड, तो वन थर्टी फोर आपके टोटल वेज हैं in which this team can be chosen, right. I hope आपको इतना पार्ट क्लियरली समझ में आया होगा और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी, ठीक है। तो टोटल मिला कितना हो गया सेवेंटी टू और ट्वेंटी फोर नाइन्टी सिक्स, और चार इधर ये जो लास्ट में लिखे हुए हैं आपके कितने हो गए, चार इधर लिखे हुए हैं तो हंड्रेड हो गए। तो हंड्रेड और thirty two plus two one thirty four हो रहा है टोटल मिला के, राइट। अब एक और क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है, अब देखो इसमें भी एक कंडीशन दे रखी है, ऑलवेज सेलेक्टेड वाली कंडीशन है। Find the number of ways in which 11 players can be selected from 15 players if captain and vice captain are always selected. तो ये जो 15 प्लेयर्स है ना, इसमें से एक कैप्टन है और एक वाइस कैप्टन है, राइट। अब जो 11 प्लेयर की टीम बनेगी उसमें से ये कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों के दोनों सेलेक्ट होने चाहिए, ऑलवेज सेलेक्टेड। तो देखिए जब भी ऑलवेज सेलेक्टेड और नेवर सेलेक्टेड की बात करते हैं तो पहले मैं कहता हूं, पहले ए, दो केसेस, पहला क्वेश्चन तो हमसे पूछा है कि ऑलवेज सेलेक्टेड, तो देखिए आपको 15 में से 11 लोगों का सिलेक्शन करना है, यही करना था। अब आप कह रहे हैं कि दो का सिलेक्शन तो ऑलरेडी हो गया, now captain and vice captain is already selected, क्योंकि उनको तो टीम में रखना ही रखना है, तो आपके पास बचे 13, उसमें से केवल 9 का सिलेक्शन करना है, तो आपका सीधे सीधे आंसर हो जाएगा थर्टीन सी नाइन, तो थर्टीन सी नाइन आपका आंसर हो जाएगा। अगर नेवर सेलेक्टेड बोलता नेवर सेलेक्टेड अगर बोलता, मान के चलो ये कंडीशन दी जाती नेवर सेलेक्टेड, तो मतलब ये दो का सिलेक्शन तो कभी होगा ही नहीं, तो captain and vice captain will never be selected. तो अब तेरह में से पूरे ग्यारह को सेलेक्ट करना है, तब आंसर आपका थर्टीन सी इलेवन होता। I hope आपको इतना पार्ट क्लियरली समझ में आया होगा। नेवर सेलेक्टेड मतलब उसको टोटल में से हटा दो और जितने सेलेक्ट करने हैं, जो हटने के बाद जो पार्ट बचा है उसमें से पूरे सेलेक्ट करने पड़ेंगे। तो ये ऑलवेज सेलेक्टेड और नेवर सेलेक्टेड का भी फंडा आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स अगर आपके पास अवेलेबल हैं और उनमें से इस तरीके से सिलेक्शन करने हैं तो ये अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। I hope इतना पार्ट आपको क्लियरली समझ में आया होगा और आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि एन डिफरेंट थिंग्स में से अगर जीरो से लेके एन नंबर ऑफ थिंग्स तक का सिलेक्शन किया जाए तो किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं और उनको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। So thank you so much, bye bye and take care.